Hi friends, मैं हूँ Shaheen Syed. Welcome to my channel. आज हम बनाएंगे anda dum biryani. बहुत ही आसान सी रेसिपी है लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और हमेशा की तरह रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम चावल बना लेंगे। उसके लिए खुला पानी उबलने के लिए रख दिया है। खड़े मसाले ज़ीरा, तेज़पत्ता, लौंग, दालचीनी, काली मिर्च और हरी इलायची ऐड किए। एक टेबलस्पून ऑयल ऐड किया है। आप चाहें तो देसी घी ऐड कर सकते हैं, इससे फ्लेवर भी एनहांस होता है और मॉइस्ट बनते हैं चावल। नमक एक चम्मच भर के ऐड कर लें, चुभता हुआ होना चाहिए नमक। जब आप चखें पानी को तो थोड़ा सा नमकीन लगना चाहिए, वरना चावल फीके से बनेंगे। और नींबू का रस कुछ कतरा ऐड किया है, इससे चावल जो है ये छुट्टे बन के तैयार होते हैं। तो बस ये बॉईल हो रहा था तो मैंने इसमें फॉर्च्यून का क्लासिक बिरयानी राइस इस्तेमाल किया है, जो एक्स्ट्रा लॉन्ग ग्रेन है। वॉश करके पंद्रह मिनट भिगो के फिर ऐड किया है। इसको हमने बॉईल कर लेना है पाँच से सात मिनट, जब तक ये नाइन्टी परसेंट कुक नहीं हो जाता है। यहाँ देखिए ग्रेन्स अच्छे से लंबे हो गए हैं और ये नाइन्टी परसेंट कुकड है। तो गैस का फ्लेम ऑफ करके पानी निकाल लेंगे। यहाँ पे मैंने अंडे लिए हैं चार से पाँच और इसके अंदर थोड़ा सा नमक, एक चुटकी हल्दी और एक चुटकी लाल मिर्च पाउडर ऐड की है। इसको हम मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। अब यहाँ पर मैंने इस तरह से स्पून से या फोक से आपने इसके ऊपर प्रिक कर लेना है ताकि अंडे जो है ये तेल में फटे नहीं। अगर आप इसके ऊपर प्रिक नहीं करेंगे तो जब आप इसको फ्राई करेंगे तो अंडे जो है वो तेल में फटने लगेंगे। अब यहाँ पे दूसरी तरफ एक वेसल लिया है मैंने और उसके अंदर मैंने एक पाव कप ऑयल ऐड कर लिया है और इसके अंदर तीन मीडियम साइज़ का प्याज लिया था जिसको स्लाइस कर लिया है। तो जैसे हम बिरिस्ता बनाते हैं उसी तरह से हमने ब्राउन कर लेना है ऑनियंस को। जब इस कलर पे आ जाए तो सारा ऑनियंस हमने बाहर निकाल लेना है। अच्छी तरह से ड्रेन कर ले दबाकर और निकाल ले बाहर और उसको हम एक प्लेट पर फैला लेंगे। अब यहाँ पर जो अंडे मैंने मैरिनेट किए थे वो ऐड कर लिए। फ्लेम मीडियम हाई कर ले और इसको अलट पलटते हुए कुक कर ले जब तक इसका कलर ब्राउन नहीं हो जाता है हर तरफ से। तो इसको हमने फ्राई कर लेना है अच्छे से। ये देखिए, तो ये स्टेप ऑप्शनल है। अगर आपको फ्राई किया हुआ अंडा नहीं पसंद है तो आप इसको मैरिनेट किए बगैर या फ्राई किए बगैर इसी तरह से ग्रेवी में ऐड कर सकते हैं। अब इसी ऑयल में हम मसाला तैयार कर लेंगे। तो इसमें कुछ खड़े मसाले मैंने ऐड कर लिए हैं, उसको थोड़े देर के लिए हम सौते कर लेते हैं। लौंग, दालचीनी है, काली मिर्च, हरी इलायची और तेज़पत्ता। एक टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड किया है। थोड़ा सा फ्राई कर ले। दो से तीन हरी मिर्चें चीरा लगा के ऐड की हैं। ये ज़्यादा तेज़ नहीं है, अगर आपको ज़्यादा तेज़ चाहिए तो आप चॉप करके या उसको कूट के भी ऐड कर सकते हैं। कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं। एक चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी, एक पाव चम्मच मैंने सिर्फ गरम मसाला ऐड किया है क्योंकि हमने अक्खा मसाला ऐड किया था। आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर है और एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर ऐड किया है। सारी चीज़ों को थोड़ा सा हम फ्राई कर लेते हैं। ध्यान रहे फ्लेम बिल्कुल लो रखें क्योंकि सूखे मसाले जल सकते हैं इसमें। और फिर तुरंत ही हमने एक बड़े टमाटर का पेस्ट ऐड कर लेना है यहाँ पर। अगर आपको चटपटा चाहिए तो थोड़ा सा आप चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं इसके अंदर।
मिक्स कर लें, थोड़ा सा नमक भी ऐड कर लें इसी समय। और यहाँ पर अभी जो प्याज मैंने निकाल लिया था उसमें से तीन चौथाई हिस्सा थोड़ा सा क्रश करके ऐड किया है। आप चाहे तो मिक्सर में ग्राइंड करके ऐड कर सकते हैं। एक चौथाई हिस्सा प्याज का बचा लिया है मैंने गार्निशिंग के लिए। इसको मिक्स कर लें। तो बस एक से डेढ़ मिनट इसको मसालों के साथ भून लिया है। आप देख सकते हैं मसाले में से ऑयल सेपरेट हो गया है। तो जो अंडा फ्राई किया था वो हमने ऐड कर लेना है। पानी थोड़ा ऐड कर लेंगे ताकि इसकी ग्रेवी सी फॉर्म हो जाए। आलू मैंने छोटे टुकड़ों में कट करके ऐड किया है। आप चाहें तो फ्राई करके भी ऐड कर सकते हैं। जब हमने अंडा फ्राई किया था मसाला लगाकर, आप उसी वक्त आलू को भी साथ में ही फ्राई करके निकाल सकते हैं। तो बस इसको थोड़ा सा हम कुक कर लेते हैं। एक दो टेबलस्पून दही ऐड किया है मैंने। आप चाहें तो दही को स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे ऐड किया था क्योंकि मुझे मसाला थोड़ा चाहिए था बिरयानी में। और इसको तेज़ी से मिक्स कर लें ताकि दही फटे नहीं। फ्लेम बिल्कुल लो रखें। लो फ्लेम करके इसको कवर करके तीन से चार मिनट कुक कर लेते हैं हम। तीन से चार मिनट के बाद ये देखिए इसकी ग्रेवी अच्छे से फॉर्म हो गई है। ऑयल ऊपर से सरफेस आउट हो गया है, आप देख सकते हैं। तो अब इसके ऊपर हम गार्निशिंग कर लेंगे। तला हुआ प्याज, बहुत सारा हरा धनिया, थोड़ा सा पुदीना, और फिर जो चावल मैंने बॉईल किया था वो चावल मैंने यहाँ पे ऐड कर लिया है। चावलों को अच्छी तरह से स्प्रेड कर ले। फूड कलर मैंने ऐड किया है तो ये ऑप्शनल है, अगर आप ऐड नहीं करना चाहते तो स्किप कर दें। और बहुत सारा तला हुआ प्याज, हरा धनिया, पुदीना, आप चाहे तो केसर वाला दूध फ्राई करके काजू बादाम किशमिश भी ऐड कर सकते हैं अगर आपको थोड़ी सी रिच बिरयानी पसंद है। एक टेबलस्पून देसी घी ऐड कर लें और दम कर लें। दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम पर रखना है। जब वेसल गर्म हो जाए तो दस से बारह मिनट लो फ्लेम पर मैंने कुक किया है और गैस का फ्लेम ऑफ कर लिया था। ऑफ़ करने के बाद दस मिनट आप उसको उसी तरह रहने दें, तुरंत नहीं खोलें। उसके बाद मैंने यहाँ पर खोला था उसको। तो ये देखिए मज़े की बनकर तैयार हो गई है, नीचे से बिल्कुल भी लगा नहीं है। बहुत ही बेहतरीन, एक एक दाना इसका खिला हुआ है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो आप इसको दही रायते के साथ, बूंदी रायते के साथ, कचुम्बर के साथ सर्व कर सकते हैं। ये ऐसे ही खाने में बहुत ही मसालेदार, चटपटी और टेस्टी लगती है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया हो। हमेशा की तरह अगर रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आज के लिए इतना काफ़ी है, फिर मिलूंगी एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक इजाज़त चाहती हूँ। Thank you so much for watching my video. Take good care, bye.